तो दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपसे MSC Communication Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूँ सबसे पहले मैं आपसे डिसकस करने वाला हूँ कि MSC Communication का Course अकर क्या होता है इसमें किस परकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, अक्रिजया कोर्स कितने वरश का कोर्स होता है, इस कोर्स का eligibility criteria क्या है, और अंतमी दोस्तों मैं आपसे job profiles के बारे में आपसे मैं discuss करने वाला हूँ कि अगर आप इस कोर्स को आप पुरा कर लेते हो, आपको किस परकार की job मिल सकत है, तो जैस सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में discuss करने वाला हूँ, हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो educational word study channel, तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिसकस करने वाला हूँ, MSE communication course के बारे में, और दोस्तों अगर आपने 12th young graduation की class को पास कर लिया है, और अग वीडियो को भी जरूर देखिएगा, तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं, तो अगर आपसे मैं MSE communication course के वारे में आपसे में discuss करूं, तो MSE का मतलब होता है Master of Science, और MSE communication का जो course है, वो एक post graduate level की degree का course होता है, तो इस course में students को communication, methodologies और उसकी applications, और साथ म में उसकी क्या importance से workplace में तो जैस सारी चीज़े student को पढ़ाई जाती हैं, इसके लावे इस course में organizational, interpersonal और mediated contents, एक सेक्टरान चीज़े student को study करवाई जाती हैं, अभी आपसे मैं course duration की बारे में आपसे में discuss करने वाला हों कि जनी जैक कोर्स आखिर कितने वरश का course होता है, तो द दोस्तो शे महिने तक ही होती है, अभी आपसे में eligibility criteria के वारे में आपसे में discuss करने वालाओं की जनी आप इस course में आखिर किस परकार से admission ले सकते हो, तो इस course में admission लेने के लिए दोस्तो आपको जो bachelor की जो degree है, उसी आपको पास करनी पढ़ेगी, पर जातर जो students होते हैं, वो B.C. Communication का course पूरा करने के बाद ही इस course को करते हैं, अभी आपसे में job profiles के वारे में आपसे में discuss करने वालाओं की जनी अगर आप इस course को पूरा कर लेते हो, आपको किस परकार की job मिल सकती है, तो दोस्तो आप film producer बन सकते हो, आप generalist बन सकते हो, आप event manager बन सकते हो, इसके इला इस course के वारे में आपसे में discuss करने वालाओं की जनी अगर आप इस course में आगर किस परकार के subjects और syllabus आप study करते हो, तो इस course में आप introduction to video production, media technologies, media management, research, methodology, script, writing, etc. topics और subjects आप इस course के दोरान आप study करते हो, और भी इस course में कई सारे subjects होते हैं, जो आपको इस course के दोरान आपको जाते हैं, और साथ में दोस्तों मैं आपको उताना चाहता हूँ कि कई universities और college के syllabus के हिसाब से, जो subject हैं, वो different भी हो सकते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे MSC Communication course के वारे में आपसे मैं इस वीडियो में discuss किया है, मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के description में और भी कई सारे courses के वारे में वीडियो मिल जाएंगी, आप उन्हें वाजा कर भी देख सकते हो, तो अंत में दोस्तों अभी आपको जैब वीडियो केसी लगी, अगर आपको जैब वीडियो पसंद आईए, तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, और चैनल को सब्सक् टाइब करना मत बूलना, धन्यवाद